हेलो प्यारे दोस्तों, इजी Tricks में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 20 एमसीक्यू और pH value से रिलेटेड रहेगा। दोस्तों ये 20 एमसीक्यू मैं आपको यहीं पे इसी लेक्चर में याद करवा दूंगा। इसके बाद आपको एक मिनट रिवीजन करने में लगेगा और सारे डिजिट को आप डायरेक्टली टिप्स पे याद रखेंगे, ये मेरा गारंटी है। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहे, आप इस वीडियो को एंजॉय करोगे और आपको सारा चीज़ याद भी होता जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला, ब्लड खून का pH मान कितना होता है? A 6.4, B 7.4, C 7.9 और डी 6.6। तो दोस्तों अगर आपको पता है तो आप टिक लगाते चलेंगे और आप अपने आप को जांचेंगे कि आपका कितना सही हो रहे हैं, नहीं तो मैं ये बताता चला जाऊंगा और आपको सारा याद भी कराता जाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो मेरे ख्याल से आपने इसका आंसर टिक लगा लिया होगा। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, जो इसका राइट आंसर होगा वो B, B is the right answer. अगर आपका सही है तो आप टिक लगाते चले बी। आपको कैसे याद रखना है दोस्तों, आपको बस कुछ भी नहीं करना है, आपको ये याद रखना है कि हमारा जो ब्लड होता है, खून होता है, उसके हमें क्या करना चाहिए, केयर करना चाहिए। क्या करना चाहिए दोस्तों, केयर करना चाहिए। तो बस आपको पता है निमोनिक मेथड हम लोग इसमें यूज करेंगे। और पता है क्या कि सी का सेवन होता है दोस्तों, ए का नहीं लिखते हैं, आर का फोर लिखते हैं और ई का नहीं लिखते हैं, तो सेवेंटी फोर आ गया। क्या seventy four P H value possible है? नहीं। तो यहाँ पे बस आपको डेसिमल लगा देना, बस क्लियर हो गया सेवन पॉइंट फोर। देखिए कितना आसानी से आपका क्लियर हो गया। आपको अगर ये याद रखना है कि ब्लड खून का pH मान सेवन पॉइंट फोर होता है, आप इसको दो तीन बार याद करेंगे सेवन पॉइंट फोर, सेवन पॉइंट फोर, तो ये भूलने का चांसेस बन सकता है। बट ये वर्ड आप कभी नहीं भूलोगे कि हमें ब्लड का क्या करना चाहिए, केयर करना चाहिए। क्या करना चाहिए, केयर करना चाहिए। अगला दूसरा नंबर पे दोस्तों टीयर, आंसू। आंसू का pH मान कितना होता है? A six point four, B seven point nine, C six point six, D seven point four. तो मेरे ख्याल से आपने इसका आंसर टिक लगा लिया होगा दोस्तों। इसका जो राइट आंसर होगा वो D, D is the right answer. दोस्तों जिस तरह हमारा ब्लड है उसी तरह हमारा आंसू जो टीयर है वो भी क्या है, हमें केयर करना है, हमें हर समय रोना नहीं है, केयर करना है। इसे भी क्या करना है, केयर करना है। तो इससे भी क्या हो जाएगा, सेवन पॉइंट फोर हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको आसानी से, बहुत ही आसानी से याद हो रहा होगा। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए ध्यान से। नॉर्मल रेन, साधारण वर्षा का pH मान कितना होता है? A five point eight, B five point nine, C five point two six, D five point four eight. तो मेरे ख्याल से आपने इसका आंसर टिक लगा लिया होगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा C, C is the right answer. दोस्तों इसको हम लोग कैसे करेंगे देख लीजिए ध्यान से। देखिए इसको कैसे करेंगे, जो साधारण नॉर्मल रेन होता है, जो नॉर्मल रेन होता है उसमें आप क्या करोगे, नहाओगे ना। और कैसे नहाओगे आप, नॉर्मल वर्षा में क्या करोगे, लुंगी पहन के नहाओगे या लुंगी डांस करोगे। क्या करोगे दोस्तों, लुंगी डांस करोगे नॉर्मल बारिश में। लेकिन एसिड रेन में ऐसा हो पाएगा क्या? नहीं। नॉर्मल साधारण वर्षा में क्या करोगे, लुंगी डांस करोगे। तो एल का फाइव होगा, एन का टू होगा और जी का सिक्स होगा। देखिए ध्यान से, बावन तो होगा नहीं, तो बस यहीं पे डेसिमल बिठाइए। फाइव 5.26, C is the right answer, 5.26। कितना आसानी से ये चीज़ याद हो रहा है। अगला अगर बोलता है क्या कि एसिड रेन, एसिड रेन का ph मान कितना होगा, एसिड रेन का ph मान कितना होगा, तो आप बताइए। ए ऑप्शन देख लीजिए, A 4.8, B 4.9, C 4.0, D 4.3। तो आपने इसका आंसर टिक लगा लिया। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा D, D is the right answer. कैसे याद करेंगे, जो एसिड रेन होगा उस समय आपको क्या करना पड़ेगा, रूम में रहना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, रूम में रहना पड़ेगा। आप एसिड रेन में जाओगे तो आपका स्किन खराब हो जाएगा ना, तो आपको रूम में रहना पड़ेगा। लेकिन जो साधारण वर्षा होगा उसमें लुंगी डांस आप कर सकते हैं, नहा सकते हैं वर्षा में। लेकिन जब एसिड रेन होगा तो आपको रूम में रहना होगा। तो देखिए आर का कोड 4 होगा, एम का कोड 3 होगा, तो 4 पॉइंट क्या हो जाएगा, 3, 4.3 था राइट आंसर। तो मेरे ख्याल से ये सारा चीज़ आपको याद हो गया होगा डायरेक्टली। अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो दोस्तों तो सबसे पहले आपको ये कोड में परेशानी हो रहा होगा कि ये कोड कैसे लिखा जा रहा है। तो सबसे पहले आप लास्ट में आएंगे और यहाँ पे देखिए ध्यान से आपका कोड लिखा हुआ है, आप इसको स्क्रीनशॉट ले ले और कोड को ध्यान से देख लीजिए। 0 के लिए एस जेड, 1 के लिए टी डी, 2 के लिए एन, 3 के लिए एम, 4 के लिए आर, 5 के लिए एल, 6 के लिए जी जे सी एच और 7 के लिए के सी, 8 के लिए वी एफ, 9 के लिए पी बी। ये मेरे ख्याल से अगर आप फर्स्ट, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो आपको प्रॉब्लम हो रहा होगा। अगर पुराना व्यूअर होगे तो ये चीज़ आपको सारा चीज़ कंप्लीट याद होगा। तो मेरे ख्याल से आप चलते हैं अगला क्वेश्चन पे, हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला कौन सा हो गया, एसिड रन तक हो गया था। 5 नंबर पे क्या है, देखिए ध्यान से, मिल्क दूध का pH मान कितना होता है? A 6.0, B 6.4, C 6.9, D 6.1। तो मेरे ख्याल से दोस्तों इसका आंसर आपने टिक लगा लिया होगा। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा 6.4। 6.4 मतलब B, B is the right answer. कैसे इसको याद करने का तरीका बताया था दोस्तों, जो मिल्क होता है वो कैसे लेते हैं आप, जार में लेते हैं। कैसे लेते हैं दोस्तों, जार में ही तो लेते हैं मिल्क। तो क्या ये हमेशा याद नहीं रहेगा आपको कि जो मिल्क लेते हैं वो किस में लेते हैं, जार में। तो जे का कितना होगा, 6 होगा, आर का कितना होगा, 4 होगा, एक डेसिमल बिठा दीजिए, 6.4 इज द राइट आंसर। आगे देखिए ध्यान से, सैलेवा का pH मान कितना होता है? A 6.5, B 6.9, C 6.1, D 6.8। मेरे ख्याल से आपने इसका आंसर टिक लगा लिया होगा दोस्तों। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा A, A is the right answer 6.5। कैसे याद रखना है, जो लार होता है हमारा, जो लार होता है सलेवा, वो किसके जैसा दिखता है दोस्तों, जेल की तरह दिखता है। आप जेल जो बाल में लगाते हो या फिर कोई भी जेल देखते हो ना, उसी के जैसा क्या होता है, ये लार होता है। तो देखिए जी का 6 होगा और एल का 5 होगा, कितना हो जाएगा 6.5।
Six point five right answer. अगला, टूथपेस्ट का pH मान कितना होता है? A eight point zero four, B eight point zero eight, C eight point zero nine, D nine point zero one. तो मेरे ख्याल से आपका इसका आंसर आ चुका होगा। दोस्तों इसको कैसे बनाएंगे देखिए ध्यान से। टूथपेस्ट, टूथपेस्ट क्या है दोस्तों? बेस्ट है, हमें रोज करना चाहिए दो बार, ठीक है। तो सब कुछ वेस्ट है, टूथपेस्ट बेस्ट है, सब कुछ वेस्ट है, टूथपेस्ट बेस्ट है। तो बस आपको याद रखना है कि टूथपेस्ट क्या होता है, बेस्ट होता है, हमें करना चाहिए दो बार। बेस्ट, बी का कोड नाइन होगा, एस का कोड जीरो होगा, टी का कोड वन होगा, एक जीरो यहाँ पे डेसिमल लगाइए तो nine point zero one, D is the right answer, nine point zero one. मेरे ख्याल से ये आसानी से आपको याद हो रहा होगा। अगला देखिए दोस्तों, स्किन, एट नंबर पे क्या है? स्किन, त्वचा का pH मान कितना होता है? A five point nine, B five point five, C five point eight और D five point one, five point one. तो यहाँ पे डी ऑप्शन होगा, ठीक है, फाइव पॉइंट वन। तो मेरे ख्याल से आपका इसका आंसर टिक लग चुका होगा दोस्तों। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा B, B is the right answer. कैसे याद रखना है कि जो त्वचा, जो स्किन है वो कैसा है, त्वचा कैसा है, लाल है। आपका त्वचा कैसा है, लाल है। तो एल का कोड फाइव और एल का कोड फाइव, तो कितना हो जाएगा, five point five is the right answer. अगला दोस्तों यूरिन, यूरिन पेशाब का pH मान कितना होता है? A six point nine, B six point eight, C six point zero, D six point six. दोस्तों ये सारा क्वेश्चन जो बीस लिया हूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में पूछा जाएगा ये क्वेश्चन यहाँ से कंफर्म, तो ये चीज़ को आप कंफर्म कर ले। दोस्तों कैसे याद रखेंगे इसका, इसका जो राइट आंसर होगा वो देख लेंगे। पहले देखिए इसको कैसे याद करना है, कैसे बताया। जब अगर आप पेशाब को रोक लेंगे तो क्या होगा, आपका गैस बन जाएगा, पेट में क्या बन जाएगा, गैस बन जाएगा। तो देखिए जी का सिक्स होता है और एस का जीरो होता है, तो कितना हो गया सिक्स पॉइंट जीरो। तो C is the right answer six point zero. तो पेशाब रोकने से क्या होता है, गैस बन जाता है पेट में, ऐसा करके। अगला देखिए सी वाटर, समुंदर जल का pH मान कितना होता है, ठीक है दोस्तों, A seven point eight, B seven point one, C seven point zero, D seven point two. मेरे ख्याल से आंसर आपका टिक लग गया होगा। देखिए ध्यान से इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा दोस्तों, देखिए जो समुंदर जल है हमें क्या करना चाहिए, कभी नहीं पीना चाहिए, कभी भी पीना नहीं चाहिए, ठीक है। तो आप अगर कभी लिखें ऐसा करके कि कभी नहीं पीना चाहिए, तो के का सॉरी कभी मतलब के ये होगा ना, कभी का स्पेलिंग अगर मैं लिखूं तो क्या हो जाएगा दोस्तों, देखिए ध्यान से, कभी नहीं पीना चाहिए, कभी नहीं पीना चाहिए, ठीक है। समुद्र का जल पीते साथ क्या होगा, आपका प्रॉब्लम हो जाएगा। तो के का सेवन होगा और बी का कितना होगा, एट होगा, तो डायरेक्टली कितना हो जाएगा, seven point eight is the right answer. अगर आप बोलोगे नहीं मैं तो कभी ऐसे ही लिखना चाहता हूँ, के बी एच आई ऐसा करके लिखना चाहता हूँ कभी, कोई बात नहीं। तो के का कितना होगा, सेवन होगा, और बी का कितना होगा, नाइन। तो आपका आंसर सेवन पॉइंट नाइन के आसपास कौन है, यही दिख रहा है और कोई भी नहीं दिख रहा है। तो आपका क्या होगा, यही is the right answer होगा, ठीक है। और ऐसी ऑप्शन में रहेगा, ये ऑप्शन में क्या होगा कि थोड़ा सा डिफरेंस ज़्यादा रहेगा, ठीक है। एमसीक्यू का जो भी ये रहेगा इसमें डिफरेंस ज़्यादा रहेगा, ठीक है। आगे देखिए ग्यारह नंबर, स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत का ph maan kitna होता है? A seven point nine, B seven point eight, C seven point seven, D seven point four. तो मेरे ख्याल से दोस्तों इसका आंसर आपका टिक लग चुका होगा। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो देख लेंगे। पहले ये देखिए कि स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है हमें क्या करना पड़ेगा, इसको साफ रखना चाहिए। हमें इसका हमेशा क्या करना चाहिए, केयर करना चाहिए। अगर आप स्मॉल इंटेस्टाइन को केयर करते हो तो आपको पेट का प्रॉब्लम कभी नहीं होगा। तो बस आपको क्या रखना है, केयर। केयर से आपका दोस्तों अभी तक तीन चीज़ आ चुका है। हमें ब्लड का केयर करना चाहिए, हमें टीयर का केयर करना चाहिए और हमें स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत का केयर करना चाहिए। तो ये तीनों का कितना हो जाएगा, सेवन पॉइंट फोर हो जाएगा। इसको डिकोड कीजिए, सी का सेवन होगा और आर का फोर होगा, तो seven point four is the right answer. अगला दोस्तों विनेगर, सिरका का ph maan kitna होता है? A three point six, B three point five, C three point four और डी थ्री पॉइंट जीरो। तो मेरे ख्याल से दोस्तों इसका आंसर आपका टिक लग चुका होगा। आपको कैसे याद रखना है दोस्तों, देखिए ध्यान से। जो विनेगर सिरका होता है वो क्या करते हैं, घर में खाना बनाने में, खाना बनाने में भी यूज किया जाता है। तो बस आपको याद रखना क्या है कि जो खाना बनता है उसमें सिरका कौन मिलाती है, आपकी माँ मिलाती है। सिरका कौन मिलाती है दोस्तों, माँ मिलाती है खाने में। तो बस एम का कोड कितना होगा, थ्री होगा, बाकी बात किसी का नहीं होगा, तो थ्री पॉइंट जीरो हो जाएगा डायरेक्टली। तो three directly D is the right answer. आगे देखिए ध्यान से, टोमेटो का ph maan kitna होता है? A four point zero, B four point nine, C four point two, D four point six. तो मेरे ख्याल से आपका आंसर इसका टिक लग चुका होगा दोस्तों। देखिए ध्यान से, इसका जो राइट आंसर होगा वो देखेंगे। पहले ये देखिए, टोमेटो जो होता है ना, टोमेटो हमें रोज़ खाना चाहिए, हमारा शरीर के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो हम <coughs> सॉरी दोस्तों, हमें रोज़ खाना चाहिए। हमें क्या करना चाहिए, रोज़ खाना चाहिए। आर का कोड फोर होगा, जे का कोड सिक्स होगा, फोर पॉइंट सिक्स क्या होगा दोस्तों, four point six is the right answer. अगला बनाना, बनाना का ph maan kitna होता है? A four point zero, B four point six, C four point nine, D four point two. मेरे ख्याल से आंसर आपका टिक लग चुका होगा दोस्तों। इसका जो राइट आंसर होगा वो B is the right answer. बस इसको भी ऐसे ही याद रखना है कि जो बनाना है वो भी हमें क्या करना चाहिए, रोज़ खाना चाहिए। आपको सबको सलाह देता होगा कि बनाना आप केला क्या खाइए, रोज़ खाइए। तो टोमेटो और केला रोज़ खाइए। टोमेटो सब्जी में आ जाएगा और फ्रूट्स में क्या आ जाएगा, बनाना आ जाएगा। तो ये दोनों को रोज़ खाना है, तो इसका भी क्या हो जाएगा, फोर पॉइंट सिक्स हो जाएगा। मेरे ख्याल से ये भी क्लियर हो गया। अगला पिक्कल अचार का pH मान कितना होता है? पिक्कल अचार का pH मान कितना होता है? आपको कैसे याद रखना है दोस्तों कि जो अचार होता है आप कैसे खाते हो? मज़े में खाते हो। जो अचार होता है वो कैसे खाते हो? मज़े में खाते हो, बहुत ही चॉइस से खाते हो ना, तो मज़े। तो एम का कोड थ्री होगा और जे का कोड सिक्स होगा, थ्री पॉइंट सिक्स, यहाँ पे डेसिमल बिठा दीजिए तो C is the right answer. ऐसे करके हम लोग सारा करेंगे। आगे देखिए, कॉफ़ी का pH मान कितना होता है? A five point zero zero, B five point six, C five point nine, D five point eight. मेरे ख्याल से आंसर आपका टिक लग चुका होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो देखेंगे। पहले ये देखिए कॉफ़ी, जो कॉफ़ी है हमें क्या करना चाहिए? लेस पीना चाहिए। हमें क्या करना चाहिए? लेस, कम से कम पीना चाहिए। एल का फाइव होगा और एस का जीरो और एस का जीरो, कितना हो जाएगा? Five point zero zero. A is the right answer. अगला, अगला कौन सा है दोस्तों? बैटरी। जो बैटरी होता है उसका pH मान कितना होता है? A zero point zero nine, B zero point zero eight, C zero point zero seven, D zero point zero zero. तो मेरे ख्याल से आंसर आपका टिक लग चुका होगा। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा D. D is the right answer. कैसे याद रखना, जो बैटरी होता है, आप कभी भी गाड़ी या कार या कहीं भी देखते होगे तो क्या बोलता है कि ये चीज़ स्टार्ट नहीं हो रहा है क्योंकि जो बैटरी है वो सीज कर गई, बैटरी जो है वो सीज कर गई। तो मेरे ख्याल से सीज का स्पेलिंग ये होता है S E I Z E, seize. तो एस का कोड जीरो होगा दोस्तों, जेड का कोड कितना होगा? जीरो होगा। तो बस आपको याद रखना है जीरो जीरो, मतलब जीरो पॉइंट जीरो जीरो ही होगा, तो zero is the right answer. आगे देखिए ध्यान से, वाइन शराब का pH मान कितना होता है? A two point two, B two point one, C two point four, D two point eight. मेरे ख्याल से आंसर आपका टिक लग चुका होगा इसका भी। तो दोस्तों इसको कैसे याद रखना है पहले ये देखिए, शराब, जो शराब होता है वाइन होता है, किसको फ्री में मिलता है? नेवी वाले लोग को फ्री में मिलता है। आपको पता है क्या कि जो नेवी वाले लोग होते हैं उनके लिए कैंटीन अलग से बनता है और वहाँ पे क्या है, शराब फ्री में ही मिलता है। तो आपको याद रखना है एन का कोड टू होगा और बी का कोड एट होगा, तो कितना हो जाएगा? Two point eight. D is the right answer, D is the right answer. शराब, शराब का कितना होगा pH मान? टू पॉइंट एट होगा। तो मेरे ख्याल से ये सारा चीज़ आपको याद हो रहा होगा आसानी से, मज़े में सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। अगला देखिए, नींबू लेमन का pH मान कितना होता है? A two point four, B two point eight, C two point nine, D two point seven. तो मेरे ख्याल से आपका आंसर टिक लग चुका होगा, अगर पता होगा तो। आपको कैसे याद रखना है देखिए ध्यान से, जो नींबू होता है, आप नींबू को कैसे पियोगे? आप नींबू को पानी में मिला के पियोगे। पानी को क्या बोलते हैं? नीर बोलते हैं ना। तो आप नींबू और नीर, देखिए दोनों एक साथ साउंड आ रहा है ना, नीर और नींबू, नीर प्लस नींबू, नीर प्लस नींबू एक साथ पियेंगे तो बस नींबू तो है ही और नीर, नीर के साथ पियेंगे। एन का कोड टू होगा, आर का कोड फोर होगा, तो कितना हो जाएगा? Two point four. A is the right answer, A is the right answer, two point four होगा नींबू का। अगला, प्योर वाटर, शुद्ध जल का pH मान कितना होता है? तो दोस्तों हमें जो शुद्ध जल होता है, शुद्ध जल हमें क्या करना चाहिए, सेवन डेज सेवन करना चाहिए, सेवन डेज सेवन करना चाहिए, ठीक है। मतलब ऑल डेज, मतलब सारे दिन हमें क्या करना चाहिए, शुद्ध जल ही पीना चाहिए, ना ही एसिड रेन, ना ही सी वाटर, ना ही दूसरा वाटर। हमें सेवन डेज मतलब सातों दिन क्या करना चाहिए, प्योर वाटर पीना चाहिए। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। और जो लास्ट एक दोस्तों pH संकेत किसके द्वारा दिया गया है, तो आपको याद रखना है क्या, सारे सारेन सेन, सारेन सेन। तो सारेन सेन के द्वारा क्या दिया गया दोस्तों, pH. और ये कोड मैंने पहले बता चुका था। तो मेरे ख्याल से ये सारा चीज़ को आप एंजॉय किए होगे, सारा चीज़ आपको pH value आसानी से याद हो गया होगा। मेरे ख्याल से ये सारा pH आपको क्या करना है, कॉपी में लिख लेना है और ये सारे ऑप्शन नहीं लिखना है। अगर आप ऑप्शन लिखना चाहो तो वो भी लिख सकते हो, नहीं तो मैं पीडीएफ भी प्रोवाइड इसका कर दूंगा दोस्तों टेलीग्राम चैनल पे, तो वहाँ से आप इस पीडीएफ को भी आप ले सकते हो। लेकिन दोस्तों इस चीज़ को हमेशा आप क्या कर रहे हैं, नोट डाउन करने की कोशिश करें। ये टोटल जो 20 pH value है ये फ्रिक्वेंटली एग्जाम में बार बार पूछा जाता है और ये मैं बहुत ही आसानी तरीके से बता दिया। अगर आप स्टार्ट करें बनाने के लिए तो आपको एक मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जैसे ब्लड आया, ब्लड आते साथ केयर, केयर 7.4, टीयर आंसू केयर 7.4, नॉर्मल रेन में लुंगी डांस 5.26, एसिड रेन में रूम में रहना तो आर एम रूम मतलब 4.3, मिल्क को क्या करना चाहिए, जार में लेना चाहिए तो जार आर मतलब 4 होता है तो 6.4 हो जाएगा। सलेवा जेल जैसा है, एल एल मतलब 5 मतलब 6.5 हो जाएगा। टूथपेस्ट बेस्ट है, बेस्ट टी मतलब 01 मतलब 9.01। स्किन लाल है 5.5 हो जाएगा। यूरिन गैस बन जाता है रोकने से तो जी एस 6.0 हो जाएगा। सी वाटर जो समुंदर जल है हमें कभी पीना नहीं चाहिए, तो कभी डायरेक्टली याद रखना है कभी 7.8 हो जाएगा डिकोड करेंगे तो। स्मॉल इंटेस्टाइन का केयर करना चाहिए 7.4 हो जाएगा। विनेगर, जो विनेगर है दोस्तों जो वो माँ माँ क्या करती है सब्जी में मिलाती है तो 3 हो जाएगा डायरेक्टली। टोमेटो हमें रोज़ खाना चाहिए तो रोज़ मतलब 4.6 हो जाएगा। बनाना हमें रोज़ खाना चाहिए 4.6 हो जाएगा। पिकल हमें मज़े से खाना चाहिए तो मज़े मज़े मतलब 3.6 हो जाएगा डिकोड करेंगे तो। कॉफ़ी, कॉफ़ी मतलब कॉफ़ी हमें लेस पीना चाहिए तो 5.00 हो जाएगा। बैटरी सीज कर गई तो 00 हो जाएगा। वाइन जो शराब होता है वो नेवी दुकान में मिलता है तो नेवी को डिकोड करेंगे तो 2.8 हो जाएगा। लेमन, लेमन को नीर में मिलाकर पीना चाहिए तो 2.4 हो जाएगा नीर को डिकोड करेंगे तो। और प्योर वाटर हमें 7 दिन में सातों दिन पीना चाहिए तो 7 हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से देखिए आपको एक मिनट में कितना आसानी से रिवाइज हो गया, आपको एक मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा और सारा चीज़ आप सही सही करोगे। देखिए ये सारा चीज़ है ना, ये डेसिमल वाला जो नंबर है आप फ्रिक्वेंटली क्या करोगे भूल जाओगे, लेकिन ये इस वीडियो देखने के बाद आपको मेरे ख्याल से ये सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। इस निमोनिक का इंपॉर्टेंस भी समझ में आ गया होगा कितना इफेक्टिव मेथड है जिससे हम लोग सारे चीज़ को याद कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर इसी तरह का बहुत सारे जो नंबर वाले प्रॉब्लम होते हैं वो वीडियो हमारे प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं, वहाँ पे हर एक वीडियो आपको हर एक तरीके से निमोनिक इंप्लीमेंट करके मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। I hope आप इस वीडियो को एंजॉय किए होगे, मज़े किए होगे। अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर लो।
ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ फिर से हम हाजिर होंगे दोस्तों। तब तक के लिए बाय दोस्तों, जय हिंद।